ह worthwhile friends मसाला जुआ रोटी के बाद आए आज बनाते है जुआर के फुलके बहुत जन बुलते हैं कि हमारी जुआर की रोटी तूट जाती है बनाते वक्त या फूलती नहीं है या मोटी बनती है पर आप इस तरीके से बनाएंगे तो यह बहुत ही अच्छी बनेगी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फूल रही और फोल्ड हो रही है इसके लिए हमें एक पैन में पॉने दो कप पानी डालना है और इसे नमक डालके अच्छे से उबाल लेना है जब ये उबल जाए तो आप इसकी आच बन कर दे और इसके अंदर पॉने दो कप जुआर का आटा डाले ये मैंने दो कप में से थोड़ा सा निकाल दिया है तो पॉने दो कप हो गया है और इसको स्पैटूला से अच्छे से मिक्स कर दे आप इसे चमत से भी mix कर सकते हैं पर spatula से easily ये mix हो जाता है अब यहाँ पर spatula पर से मैं आटा निकाल के इसको cover कर दूँगी 7-8 मिनिट के लिए अब 7-8 मिनिट के बाद में cover हटा के एक बार और इसको mix कर दे अब इसे हमें जैसे हम आटा गुनते हैं वैसे ही हमें नरम आटा गुनना है जो हमारा रोटी का आटा होता है उसी तरीके से आटा गुनना है अगर ये गरम लगे आपको तो आप 2 मिनिट और रुख सकते हैं ये देखिए ये कितना easily अच्छे से आटा गुन जाता है और बिल्कुल भी हमें इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है यह नरम आटा गुन के रेडी है यहाँ पर मैं आदा चमच घी डालके इसको अच्छे से फिर से गुन रही हूँ अच्छे से इसको मसल दे अब जितना अच्छा मसलेंगे उतनी ही रोटी सौफ्ट और अच्छी बनेगी यह यहाँ पर मैं अभी गोला बना रही हूँ छोटे छोटे गोले बना कर रख दे और इसे ढखन लगा कर आप रख दे नहीं तो आटा सूक सकता है तो जैसे जैसे आपको चाहिए वाशी वैसे एक गोला लेकर आप रोटी बेलते जाए और सिकते जाए यह यहाँ पर मेरे सारे गोले रेडी है यह रोटी ग्लूटेन फ्री रहती है और डाइजिस्ट करने में बहुत ही ईजी ली डाइजिस्ट हो जाती है ये मैं एक गोला लेके अभी इसकी रोटी बना रही हूँ, मैं यहाँ पे बेलन से बना रही हूँ, आप इसे जो रोटी मशीन होती है प्रेस करने वाली उसमें भी बना सकते हैं, ग्रीजिंग कर दे पहले उसको यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा आटा सुखा डालके क अच्छी और पतली रोटी बेल रही है, जैसे इसकी साइड भी ब्रेक नहीं हो रही है और जैसे हमारी गेहू की रोटी बिलती है वैसे ही यह बेलने में आ रही है, अब तवा गरम रग दे और गरम तवे के उपर इसे डाल दे, इसको एक बार आप पलट दे और अच्छे स थोड़ा सा हिला दे, जब यह उस तरफ से हो जाए तो इसे आप इस तरीके से घैस पे फुला दे, आप इसको तवे पे फुलाना चाहे तो कपड़े से फुला सकते हैं, पर यह फुल के हैं, इसके लिए मैंने घैस पे फुलाना उचित समझा, और घैस पे फुली हुई रो जो मैं फिर से आपको बेल के बता रही हूं फ्रेंड्स ये जब हम खाते हैं तो दो की जगह हम तीन भी रोटी खाते हैं तो हमें महसूस नहीं होता है गेहू से जवारी डाइजेस्ट होने में बहुत ही हलकी होती है और इजीली डाइजेस्ट हो जाती है ये देखिए यहां पे सेकेंड रोटी भी कितनी अच्छे से बेल रही है आप इसको जितना पतला कर सकते हैं उतना पतला बेल सकते हैं और ये बहुत ही इजीली बेलने में आती है ये यहां सेकेंड रोटी भी रेडी है मारी सिकने के लिए ये भी यहां मैंने तवे पे डाल दी है अब इसको म में दे सकते हैं बड़ो को टिफिन में लेके जा सकते हैं रोटी ये बिल्कुल भी खराब नहीं होती है और खाने में बहुत अच्छी लगती है फ्रिंस जवार के इंदर मिनेरल्स, विटामिन्स, आयरेन, फोस्फरेस बहुत होता है जो हमारे वेट को लॉस करने में हेल्प करता है डायबिटीज वालों के लिए बहुत अच्छा है अगर आपके बस ऐसी जाली है तो आप उसके ऊपर भी ये रोटी फूल आ सकते हैं देखिए कितनी बड़िया गी लगा के परसे वैसे बीना गी लगाए भी खा सकते हैं अगर डाइट पर है तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर टैप करें जिससे के मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेश आपको मिले, मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ, थैंक यू